नमस्कार प्यारे साथियों, मैं पवन त्रिपाठी आप सभी का एग्जामपुर कलम से क्रांति में आप सभी लोग का तहे दिल से स्वागत करता हूं। तो सभी मेरे प्यारे विद्यार्थी जल्दी से बेटा आप सभी लोग क्लास में आ जाइए ताकि हम अपनी क्लास को शुरू कर सकें। सभी से रिक्वेस्ट बेटा, जो लोग पहली बार हमारे एग्जामपुर के टीचिंग स्कूल चैनल पर आए हों उनसे विशेष रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें ताकि सब वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहे। तो प्यारे साथियों देर नहीं करते हैं, फटाफट से अपनी क्लास को शुरू करते हैं। और क्लास को शुरू करने से पहले जैसा आपको बताता हूं, मैं फिर कह रहा हूं बेटा, C TET and all TET exam paper two के लिए बेटा Exampur Teaching School ने आप सभी के लिए बहुत ही बढ़िया एक शानदार जो है मैथ और साइंस के साथ बुक का बेटा कॉम्बिनेशन जो पैक है, सेवन बुक का कॉम्बो सिर्फ बेटा सिक्स फोर नाइन रुपीज में बेटा अवेलेबल है। तो आप सभी लोग जल्दी से जाके बेटा इस, इस जो है मौके को, इस प्राइस को और जल्दी से जाके आप इन बुक्स को परचेस कर लीजिए, यह आपकी सफलता में एक तरह से रामबाण की तरह काम करेंगी। तो प्यारे साथियों जल्दी से जाके जो लोग ये, ये तो आपके बुक्स जो हैं आपके नज़दीकी बुक स्टोर पे उपलब्ध भी हैं, या जो लोग नहीं जा सकते हैं तो सीधी सी बात बेटा आप ऑनलाइन अमेजन और फ्लिपकार्ट जो भी आपकी जो वेबसाइट है, ऐप है, वहाँ बेटा आप जो है कि इस बुक को आप परचेस कर सकते हैं। तो चलिए मेरे प्यारे साथियों जल्दी से बेटा हम लोग क्लास को अब शुरू करते हैं। और पहला ही प्रश्न आपके सामने मैंने पेश कर दिया है। पहला प्रश्न क्या है? निम्नलिखित में से किसने नाइटहुड की उपाधि को अस्वीकार किया और भारत के लिए council of the secretary of state में पद ग्रहण करना अस्वीकार किया? आपको बताना है बेटा, उस व्यक्ति का नाम बताना है जिसने, उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसने नाइटहुड की उपाधि को अस्वीकार किया और भारत के लिए council of the secretary of state में पद ग्रहण करना अस्वीकार किया। आप बताइए जल्दी से वो कौन है? Motilal Nehru, M G Ranade, G K Gokhale या बी जी तिलक? प्यारे साथियों जोरदार तरीके से मुझे उत्तर दीजिए। प्रश्न आपके सामने है। प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने नाइटहुड की उपाधि को अस्वीकार किया और भारत के लिए council of the secretary of state में पद ग्रहण करना अस्वीकार किया। तो प्यारे साथियों सभी लोग बेटा जल्दी से उत्तर दो, फटाफट जल्दी से मुझे सारी बातों का उत्तर चाहिए, जल्दी से, देर नहीं करना है, जल्दी से उत्तर देना है। प्यारे साथियों निम्नलिखित में से किसने नाइटहुड की उपाधि को अस्वीकार किया भारत के लिए काउंसिल ऑफ द सेक्रेटरिएट? बेटा बताओ कौन बेटा? एम जी रानाडे, महादेव गोविंद रानाडे। नाम क्या है बेटा, पूरा नाम क्या है? महादेव गोविंद रानाडे, महादेव गोविंद रानाडे।
गोविंद रानाडे। ध्यान रखना बेटा, ये इन्हें बेटा महाराष्ट्र का सुकरात भी कहा जाता है। क्या बेटा, महाराष्ट्र के सुकरात के रूप में जानते हैं। महाराष्ट्र के सुकरात के रूप में भी बच्चे महारा महाराष्ट्र के सुकरात के रूप में जाने जाते हैं। महाराष्ट्र के सुकरात के रूप में जाने जाते हैं, सुकरात के रूप में जाने जाते हैं। चलो इतना महाराष्ट्र के सुकरात फालतू ज्यादा, महाराष्ट्र के सुकरात भी इन्हें कहते हैं। ठीक है, महादेव गोविंद रानडे को महाराष्ट्र का सुकरात भी कहा जाता है। प्यारे साथियों आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में वाणिज्यिक वाणिज्य की प्रधान खोत है? बताइए। प्राकृतिक गैस, कोयला, खनिज तेल या नाभिकीय ऊर्जा। उत्तर कौन सा बेटा जल्दी से? प्रधान स्रोत है, खोत नहीं बेटा, स्रोत है। हम भी कहेंगे क्या गलत, खोत नहीं बेटा, प्रधान स्रोत है। नोट कर लीजिए जल्दी से, कौन सा बेटा प्रधान स्रोत है? निम्नलिखित में से कौन सा भारत में वाणिज्यिक वाणिज्य की प्रधानिक स्रोत है? प्राकृतिक गैस, कोयला, खनिज तेल या नाभिकीय ऊर्जा। चलिए बेटा आप निम्नलिखित में से कौन सा भारत में वाणिज्य की प्रधान स्रोत है? ध्यान रखिए बेटा कौन है, ध्यान रखिए बेटा कोयला, कोयला बेटा ध्यान रखिए बेटा कौन है? कोयला। और कोयला उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? विश्व में कोयला उत्पादन में स्थान, विश्व में स्थान, विश्व में कोयला उत्पादन, विश्व में उत्पादन में स्थान, विश्व में कोयला, सॉरी, विश्व में कोयला उत्पादन में स्थान, विश्व में कोयला उत्पादन में स्थान कौन सा है? कोयला उत्पादन में स्थान, विश्व में कोयला उत्पादन में स्थान क्या है? तो ध्यान रखना कोयला उत्पादन में स्थान बेटा पहला है चीन का और दूसरा है मेरे बच्चे किसका? भारत का। पहला है बेटा चीन का और दूसरा है मेरे प्यारे दोस्तों किसका? भारत का। नोट कर लीजिए, ध्यान रखिए। ज्यादातर कोयला बेटा कहां से? 90% कोयला जो है बेटा गोंडवाना शैलों से। किससे बेटा? 90%। और नोट कर लो, 90% कोयला गोंडवाना, कोयला गोंडवाना शैलों से प्राप्त होता है, गोंडवाना शैलों से। जो लिखा रहा हूं, समझा रहा हूं, उसको बेटा अच्छे से पढ़ लो, गोंडवाना शैलों से। ठीक है, एक एक बात को बच्चे नोट कर लो, कमेंट पर ध्यान मत दो, चुपचाप खाली पढ़ते रहो, फालतू बात बिल्कुल नहीं।
आपके लिए बनाया गया बढ़िया बढ़िया प्रश्न है, तो उसको आप लोग उत्तर दीजिए। आगे बढ़ते हैं। अगला है बेटा कि जिसके लिए चुनार प्रसिद्ध है। चुनार किसके लिए प्रसिद्ध है? चुनार किसके लिए प्रसिद्ध है? आपके ऑप्शंस हैं कांच उद्योग, सीमेंट उद्योग, बीड़ी उद्योग या इनमें से कोई नहीं। आपको बताना बेटा चुनार किसके लिए प्रसिद्ध है। पहली बात तो चुनार पड़ता कहाँ पे है, आधे लोग को पता ही नहीं होगा। बता दूं बेटा चुनार पड़ता है आपका मिर्जापुर में। कहाँ बेटा? मिर्जापुर। चुनार बेटा कहाँ पड़ता है? मिर्जापुर में। ठीक है, आपसे पूछा चुनार किसके लिए प्रसिद्ध है। अब बताओ मुझे किसके लिए चुनार प्रसिद्ध है। चलिए बिल्कुल बेटा, किसके लिए बेटा? चुनार सीमेंट उद्योग के लिए। बहुत बढ़िया, चुनार बेटा किसके लिए? सीमेंट उद्योग के लिए बेटा चुनार प्रसिद्ध है। और जल्दी से चलिए आगे बढ़ते हैं। जादूगोड़ा, जादूगोड़ा किसके लिए प्रसिद्ध है? जादूगोड़ा प्रसिद्ध है किसके लिए बेटा बताइए? जादूगोड़ा किसके लिए प्रसिद्ध है? लौह अयस्क के लिए, मैग्नीज के लिए, सोने के लिए या यूरेनियम के लिए? जादूगोड़ा किसके लिए प्रसिद्ध है? प्यारे साथियों उत्तर दो, उत्तर बेटा। लौह अयस्क के लिए, मैग्नीज के लिए, सोने के लिए या यूरेनियम के लिए? जल्दी उत्तर दो बेटा। जादूगोड़ा खान है, ध्यान रखिए बेटा, ये कहाँ है बेटा? यह जादूगोड़ा बेटा क्या है? खान है। और ये कहाँ पड़ती है बेटा? पहले तो पता होना चाहिए कहाँ पड़ती है, झारखंड के सिंहभूमि। लिखो बेटा, झारखंड राज्य में, झारखंड राज्य के, नोट कर लो, झारखंड राज्य के पूर्व में सिंहभूमि जिले में जादूगोड़ा बेटा खान है, जो बेटा यूरेनियम के लिए, किसके बेटा? यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए बेटा? यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है। पूर्वी सिंहभूमि, जो सही वर्ड है पूर्वी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन अठारह सौ पिचासी ईस्वी में स्थापित बंबई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन के संस्थापकों में से एक था? बच्चों बहुत बढ़िया प्रश्न है, बिल्कुल एकदम बहुत ही क्यूट प्रश्न है, एकदम क्यूट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन अठारह सौ पिचासी में स्थापित बंबई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन के संस्थापकों में एक था। आपके ऑप्शंस हैं Firoz Shah Mehta, P Anand Charlu, M V Raghav Cheriar या एस एन बनर्जी। उत्तर दीजिए जल्दी से।
कौन था बताओ बेटा, कौन? ध्यान रखिए बेटा, 1885 में स्थापित बंबई प्रेसिडेंसी के संस्थापकों में से फिरोज शाह मेहता पहला नाम बेटा कौन है? फिरोज शाह मेहता। दूसरा के टी तैलंग, दूसरा बेटा पहला ये थे, पहले ये थे, ये पहले थे, दू, दूसरे थे बेटा आपके के टी तैलंग, के टी तैलंग, और बेटा तीसरे थे बदरुद्दीन तैयब जी, बदरुद्दीन, बदरुद्दीन तैयब जी। ये तीनों नाम आप याद कर लीजिए, हो सकता है अगली बार ये ना देके दूसरा वाला नाम दे दे, तीसरा वाला नाम दे दे, तो तीनों नामों को बेटा आप लोग अच्छे से नोट कर लीजिए। के टी तैलंग, बदरुद्दीन तैयब जी 1885 में बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन के संस्थापक में तीन लोग थे, फिरोज शाह मेहता, बदरुद्दीन तैयब जी और के टी तैलंग। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए 1917 में जस्टिस पार्टी की स्थापना किसने की थी? अगला प्रश्न आ गया कि 1917 में जस्टिस पार्टी की स्थापना किसने की थी? जस्टिस पार्टी की स्थापना किसने की थी 1917 में? ऑप्शंस पे ध्यान देते हैं। ऑप्शंस हैं नारायण गुरु, ज्योतिबा राव फुले, पी त्यागराज या सी एन अन्नादुरई। अब आपको बताना है कौन थे। चलिए जल्दी उत्तर दो। जस्टिस पार्टी 1917 में जस्टिस पार्टी की स्थापना किसने की थी? चलिए बेटा पहले तो पता होना चाहिए जस्टिस पार्टी स्थापना कहाँ हुई थी बेटा। चलिए स्थापना जस्टिस पार्टी सत्रह में जस्टिस पार्टी की स्थापना कहाँ हुई थी बेटा? मदुरई में। कहाँ हुई थी बेटा? मदुरई में। पहले तो एक बात तो ये हमने सीख ली, कहाँ बेटा? मदुरई, इसे हम क्या बोलते हैं? चेन्नई। कहाँ बेटा? मदुरई या चेन्नई में हुई थी। नोट कर लो, मदुरई या चेन्नई। पहला भाई, पहली बात तो बेटा ये हो गई, ठीक है। और किसने की थी? तो बेटा किसने की थी बताओ जल्दी से। पी त्यागराज ने। किसने की थी बेटा? पी त्यागराज ने। लेकिन इसके अलावा भी बेटा इसमें दो नाम और हैं, वह भी आप लिख लो। कौन कौन? T N Nathar, T N Nair, T N Nathar, टी एन नाथर दूसरे नाम ये हैं। पहला नाम तो भाई ये हो गया, तीन नाम थे ना, तो पहला नाम तो ये हो गया टी एन नाथर। दूसरे कौन थे बेटा आप लिखो जल्दी से, सी नितेशा मुदलियार। तीसरे बेटा है सी नितेशा मुदलियार, मुदलियार, ये भी बेटा नोट कर लो, सी नितेशा मुदलियार ये भी थे। और बेटा ये गैर ब्राह्मण, बेटा गैर ब्राह्मण वाले इस दल को बेटा कैसा, ये गैर ब्राह्मण वाला दल, गैर ब्राह्मण दल, गैर ब्राह्मण दल, एक तीन बात देखो, बहुत सारी बातें यहाँ इंपॉर्टेंट है। गैर ब्राह्मण दल, और इसे बेटा दक्षिण भारतीय लिबरेशन फेडरेशन के नाम से भी जानते हैं। हाँ बेटा इस दल का वास्तविक नाम क्या था? दक्षिण भारतीय लिबरेशन फंड। वास्तविक नाम दक्षिण लिबरेशन फ्रंट, लिखो ना फेडरेशन। नोट कर लो आराम से, सारे के सारे प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। हम्म मैंने बोला बेटा 1917 में जस्टिस पार्टी की स्थापना, 1917 में जस्टिस पार्टी की स्थापना पी त्यागराज ने की थी, टी एन नाथर और सी नितेशा मुदलियार थे, ठीक है। और इसका जो वास्तविक नाम था दक्षिण भारतीय लिबरेशन फेडरेशन। जल्दी बेटा नोट कर लो। अगला प्रश्न आते हैं जल्दी से। अगला प्रश्न बेटा क्या है, अगले प्रश्न पे बेटा ध्यान देते हैं। अगला प्रश्न बेटा क्या है कि निम्नलिखित राजनीतिक पार्टियों में, निम्नलिखित राजनीतिक पार्टियों में से ब्रिटिश किसको राजद्रोह का कारखाना कहते थे? आपको बताना है कि निम्नलिखित राजनीतिक पार्टियों में से ब्रिटिश किसको राजद्रोह का कारखाना कहते थे। आपके ऑप्शन है मुस्लिम लीग, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया या यूनियनिस्ट पार्टी। बताइए जल्दी से। ब्रिटिशर्स किसको बेटा राजद्रोह का कारखाना कहते थे? उत्तर दो, किसको बेटा राजद्रोह का कारखाना कहते थे?
बताइए जल्दी से, किसको राजद्रोह का कारखाना कहते थे? सीधी बात है, उस समय कौन थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को कहते थे। और उस समय जो कर्जन थे, जो उस समय के कौन थे? वायसराय कर्जन। वायसराय कर्जन ने बेटा, वायसराय कर्जन ने क्या कहा था कांग्रेस के बारे में? वायसराय कर्जन ने, इन्होंने भाई साहब कांग्रेस को लेकर क्या कहा था? वायसराय कर्जन ने कहा था, क्या कहा था? गंदी चीज और देशद्रोही संगठन। गंदी चीज, कर्जन ने गंदी चीज और देशद्रोही संगठन, गंदी चीज और दूसरा बेटा देशद्रोही संगठन का नाम दिया था किसको? कांग्रेस को। देशद्रोही संगठन, देशद्रोही संगठन भी जो है, ये दो उपमा जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को कर्जन के द्वारा दी गई थी। इसको बेटा आप नोट कर लो। बाकी आपको पता है कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? ए ओ ह्यूम ने की थी 28 दिसंबर अठारह सौ पिचासी में। चलो आगे बढ़ते हैं। बंबई में, चलिए, बंबई में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? बंबई में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? ए ओ ह्यूम ने, गोपाल कृष्ण गोखले ने, बी जी तिलक ने या डब्ल्यू सी बनर्जी ने? प्यारे बच्चों उत्तर दो कि बंबई में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? जोरदार तरीके से बेटा वीडियो शेयर करो जल्दी से, बेटा जल्दी से। फिर सुन लो बेटा कि बंबई में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो बेटा डब्ल्यू सी बनर्जी ने। पूरा नाम बेटा इनका हम आपको बताएं तो व्योमेश चंद्र बनर्जी, व्योमेश चंद्र बनर्जी। क्या है बेटा? व्योमेश चंद्र बनर्जी, ये बेटा इनका पूरा नाम है। व्योमेश चंद्र बनर्जी इनका पूरा नाम है। और और उस समय जब की थी प्रथम अधिवेशन, प्रथम अधिवेशन की प्रथम, और बहत्तर सदस्यों ने भाग लिया था, बहत्तर, सेवेंटी टू मेंबर्स ने, सदस्यों ने बेटा इसमें भाग लिया था, बहत्तर सदस्यों ने भाग लिया था, बहत्तर मेंबर्स ने भाग लिया था, बहत्तर सदस्यों ने भाग लिया था। चलो जल्दी से बेटा उत्तर दो फटाफट, जल्दी से। आप लोगों ने यहाँ तक की बातों को नोट कर लिया होगा। अगली बात पे चलते हैं। सूची एक और सूची दो को मिलाइए, सूची एक और सूची दो को मिलाइए। चलिए सूची एक को सूची दो से मिलाइए।
कोयला, तांबा, लौह अयस्क, चांदी, कुंदेरमुख, ज्वार, खेतड़ी या तलचर। बताइए जल्दी से। सूची एक को सूची दो से मिलाइए, जल्दी से आइए बेटा। सूची एक को सूची दो से मिलाना है। प्रश्न क्या है बेटा, आपको इधर दिया गया है खनिज और उधर बेटा कहाँ पे ये पाया था, बताओ जल्दी से। चलो जल्दी उत्तर दो, फटाफट फटाफट से उत्तर दो। वीडियो को यार शेयर करो, वीडियो को शेयर करो, वीडियो अच्छा लगा तो बेटा शेयर जरूर करो। चलो आगे बढ़ते हैं। चलिए, कोयला, तलचर, तांबा, खेतड़ी, लौह अयस्क, कुंदेरमुख, चांदी, ज्वार। चार तीन एक दो, चार तीन एक दो, चार तीन एक दो और एक दो। C is the right answer. जिन लोगों ने सी उत्तर दिया बेटा उनका सही है, बाकी सबका गलत। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने, भारत का सबसे महत्वपूर्ण खनिज रॉक तंत्र कौन सा है? भारत का सबसे महत्वपूर्ण खनिज रॉक तंत्र कौन सा है? कुंडप कुडप्पा तंत्र, धारवाड़ तंत्र या गोंडवाना तंत्र या विंध्य तंत्र। आपके सामने चार ऑप्शन है। पूछा है महत्वपूर्ण खनिज रॉक तंत्र कौन सा है। सभी लोग जल्दी उत्तर दो, सभी लोग बेटा उत्तर दो। कई बार बताया है और इसके बारे में मैंने कल भी आपको बताया था, सबको पता है बेटा, जल्दी से। कौन बेटा? धारवाड़ बताया हुआ है, इसलिए इसमें मैं समय ज़्यादा खर्च नहीं करूंगा क्योंकि पहले से ही मैंने इसको आपको बता रखा है। तो जिसमें बता रखा है उसमें बेटा समय खराब नहीं करना है, ठीक है। तब भी मैं ले आता हूं क्वेश्चंस की, देख लूं कि किन विद्यार्थियों को पता भी है या नहीं, जो लोग खाली क्लास ले रहे हैं, नोट नहीं कर रहे हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? कौन सा पेयर सुमेलित नहीं है? जो नहीं है आपको बताना है। अमगुरी, लांजीगढ़, कामपत्ती, वेल्लारी। बताइए कौन सा सुमेलित नहीं है, जल्दी उत्तर दो। अमगुरी, लाजीगढ़, कामपत्ती या वेल्लारी, जल्दी से उत्तर बेटा, कौन सा फेमस है बताइए। प्यारे साथी उत्तर दो। बिल्कुल कौन सा बेटा? सी वाला जो है बेटा यह सही है, क्योंकि तांबा निकलनी बेटा कोयला के लिए। किसके लिए बेटा? कामपत्ती कोयला उत्पादन के लिए। नोट कर लो, किसके लिए बेटा? कोयला के लिए फेमस है। किसके लिए बेटा? कोयले के लिए यह बेटा फेमस है। जल्दी नोट कर लो, कोयला इज द राइट आंसर. चलिए आगे बढ़ते हैं, देर नहीं करते हैं वीडियो को। भारत में टीन संसाधन वाला एकमात्र राज्य कौन सा है? भारत के उस राज्य का नाम बताइए जो, देखो भारत में टीन संसाधन वाला एकमात्र राज्य कौन सा है? आपके ऑप्शंस हैं छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश या उड़ीसा। उत्तर दो।
जल्दी से वीडियो को शेयर करना है भाई, वीडियो को शेयर करना है, तभी जो है क्लास में आनंद आएगा और क्लास पढ़ाने का एक अलग ही आनंद रहता है। तो भैया मेरे वीडियो को शेयर करो, ये बहुत जरूरी है। बताइए जल्दी से उत्तर दो, भारत में टीन संसाधन वाला एकमात्र राज्य कौन सा है? उत्तर दो भैया जल्दी से। भारत में टीन संसाधन वाला एकमात्र राज्य कौन सा है बेटा? तो छत्तीसगढ़। और छत्तीसगढ़ कहां बेटा? बस्तर और दंतेवाड़ा जिला। कौन सा बेटा? बस्तर और दंतेवाड़ा जिला। बस्तर और बस्तर और दंतेवाड़ा जिला में, ठीक है। नोट कर लो फटाफट, जल्दी से नोट कर लो। वीडियो को शेयर करो, वीडियो को शेयर करो भैया, वीडियो को शेयर करना है बाबू, वीडियो को शेयर फटाफट जोश के साथ। निम्नलिखित में से किस राज्य का क्रोमाइट उत्पादन में लगभग एकाधिकार है? उस राज्य का नाम बताइए जिसका क्रोमाइट उत्पादन में लगभग एकाधिकार है। आपके ऑप्शन हैं बिहार, कर्नाटक, महाराष्ट्र या उड़ीसा। बेटा फिर सुन लो, प्रश्न कह रहा है कि क्रोमाइट उत्पादन में लगभग एकाधिकार है, आपको उस राज्य का नाम बताना है कि बिहार है, कर्नाटक है, महाराष्ट्र है या फिर उड़ीसा है। उत्तर जल्दी से फटाफट जल्दी उत्तर दो। हम्म प्रश्न को ध्यान से सुन लीजिए। मैंने बोला क्रोमाइट, निम्नलिखित में से कौन सा क्रोमाइट उत्पादन में लगभग जिसका एकाधिकार है? लगभग एकाधिकार मतलब इन्हीं का जो है वर्चस्व चलता है। तो किसका वर्चस्व चलता है यह आपको बताना है। निम्नलिखित में से किस राज्य का क्रोमाइट उत्पादन में लगभग एकाधिकार है? तो प्यारे बच्चों ध्यान देना, क्रोमाइट उत्पादन में लगभग जब एकाधिकार की बात करते हैं तो अपना उड़ीसा। कौन सा बाबू? उड़ीसा। जल्दी से नोट कर लो, जल्दी से। हाँ आगे बढ़ते हैं। चलिए भैया अब आया बड़ा प्रश्न, आराम से इस प्रश्न को देखिए और इसको मिलाइए। खनिज दिया गया है एक तरफ बेटा, ये दिया गया है, ये सब बेटा क्या हैं? ये सब खनिज हैं। और ये क्या है बेटा? उत्पादन क्षेत्र। यहाँ पे थोड़ा सा जगह की वजह से उत्पादन क्षेत्र, ठीक है, नोट कर लीजिए, खनिज और उत्पादन क्षेत्र। अब आइए बताइए जल्दी से, उत्तर दीजिए बेटा, ये दिया है खनिज और उधर दिया है उत्पादन क्षेत्र। बताइए, कई बार मैंने आपको ये तरह के प्रश्न कराए हैं। जल्दी से वीडियो को शेयर करिए, वीडियो को शेयर करेंगे तो पढ़ाने का अपना ही एक अलग मजा है। और प्यारे साथियों जल्दी से बेटा वीडियो को शेयर करना है। I think आप सभी लोगों ने उत्तर को दे दिया है, तो आइए अब हम देखते हैं कौन सा सही है। लौह अयस्क क्योंझर, तांबा खेतड़ी, कोयला कोरबा, अभ्रक कोडरमा। तो पेयर क्या बना? दो एक चार, पेयर नहीं मतलब सुमेलित, मैच क्या बना? दो एक चार तीन, एक दो तीन चार, चार तीन दो एक, दो एक चार तीन। बेटा जो सी वाला है वह एकदम ठीक उत्तर है, सी वाला जो है बाबू बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए अब जल्दी से बेटा वीडियो को शेयर करिए। मैं फिर कह रहा हूं मेरे प्यारे दोस्तों, जितना ज्यादा आप चीजों को समझेंगे, चीजों को आप नोट करेंगे, उतना ही ज्यादा आपको क्लास को लेने में बहुत फायदा मिलेगा। महत्वपूर्ण यह है कि आप कितनी चीजों को आप नोट करते हैं। चलिए बेटा अब हम आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न यह है, भारत किसकी आपूर्ति में आत्मनिर्भर है? भारत किसकी आपूर्ति में आत्मनिर्भर है? आपके ऑप्शंस हैं यूरेनियम, रेडियम, इरिडियन या थोरियम। भारत किसके उत्पादन में आत्मनिर्भर है? यूरेनियम, थोरियम, इरिडियम या आपका इरिडियन। चलिए उत्तर जल्दी से, किसके उत्पादन में बताइए, बताइए जल्दी से। चलिए बेटा किसके लिए? थोरियम के लिए। और थोरियम बेटा मोजानाइट से प्राप्त होता है, मोनाजाइट से। ये मोनाजाइट, हम मोजाइट बोलते हैं। किससे बेटा? जो थोरियम होता है बेटा वह मोनाजाइट से होता है। और मोनाजाइट का सबसे ज्यादा, विश्व का सबसे बड़ा भंडार कहाँ पे है बेटा? भारत में है। और मोनाजाइट कहाँ पे आता है? केरल के तटीय बालू में। केरल के तटीय बालू में मोनाजाइट पाया जाता है। इसके अलावा बेटा आप ध्यान रखिए, झारखंड, राजस्थान, तमिलनाडु राज्यों में भी बेटा यह जो है थोरियम के भंडार मिले हैं। ठीक है, फिर सुन लो, थोरियम, थोरियम भारत बेटा आत्मनिर्भर है और थोरियम जो है मोनाजाइट से प्राप्त किया जाता है। और मोनाजाइट कहाँ पे है बेटा? तो केरल के तटीय बालू से मोनाजाइट प्राप्त किया जाता है। और इसके अलावा तमिलनाडु, राजस्थान और आपके झारखंड जो एरिया है वहां पर बेटा जो है थोरियम के भंडार हमको देखने को मिले हैं। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं।
वीरों के वीर हरे कृष्णा। चलिए, इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष, सिंपल सा प्रश्न है, इससे ज्यादा सिंपल प्रश्न और कोई नहीं हो सकता। प्रश्न कह रहा है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्षा कौन थी? एनी बेसेंट, सुचेता कृपलानी, सरोजिनी नायडू, इंदिरा गांधी। उत्तर दीजिए जल्दी से, उत्तर जल्दी से बेटा फटाफट बताओ। चलिए उत्तर जल्दी से बेटा, जल्दी से उत्तर दो फटाफट। चलिए कौन बेटा? एनी बेसेंट, एनी बेसेंट कहां पे? 1917 के कलकत्ता अधिवेशन में, 1917 कलकत्ता अधिवेशन, कलकत्ता अधिवेशन 1917 कलकत्ता अधिवेशन, 1917 कलकत्ता अधिवेशन। और बेटा आप बताओ, इन्होंने समाचार पत्र निकाले थे, दो समाचार पत्र इन्होंने निकाले थे, कौन कौन से? दो समाचार पत्र, न्यू इंडिया और कॉमनवेल, न्यू इंडिया और कॉमनवेल। बेटा ये दोनों क्या थे? ये दोनों बेटा क्या थे? ये दोनों समाचार पत्र थे। एक एक चीज को नोट करोगे तब ना फायदा है, एक एक चीज को नोट करने से फायदा होगा ना। चलो बेटा नोट करो जल्दी से। इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्षा कौन थी? एनी बेसेंट थी। लिख लो बेटा, एनी बेसेंट थी। आ, कब? 1917 के कलकत्ता अधिवेशन में। और एनी बेसेंट ने दो समाचार पत्र निकाले थे, न्यू इंडिया और कॉमनवेल। नोट कर लिया होगा आप लोगों ने। आगे बढ़ते हैं अगली बात आप लोग के साथ। निम्नलिखित में से कौन लगातार छह वर्षों तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रेसिडेंट रहा? उस व्यक्ति का नाम बताइए, उस महान विभूति का नाम बताइए जो बेटा लगातार छह वर्षों तक, लगातार छह वर्षों तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रेसिडेंट रहे। आपको उस व्यक्ति का नाम बताना है जो लगातार छह वर्षों तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रेसिडेंट रहा है। उत्तर है आपका दादा भाई नौरोजी, अबुल कलाम आजाद, गोपाल कृष्ण गोखले, जवाहरलाल नेहरू। जल्दी से मेरे प्यारे दोस्तों उत्तर दो, जल्दी से बताओ, बताओ जल्दी से बेटा।
ध्यान रखो बेटा, जा लगातार पूछा बेटा, लगातार छह वर्षों तक, लगातार छह वर्षों तक तो बेटा अबुल कलाम आजाद थे। ठीक बेटा, कौन बेटा? अबुल कलाम आजाद। लेकिन आपसे अगर एक बात और पूछ ले, सर्वाधिक बार अध्यक्ष कौन बने, अगर आपसे ये पूछा जाए सर्वाधिक बार अध्यक्ष कौन बने, तो बेटा जवाहरलाल नेहरू सर्वाधिक बार, सुन लो बेटा, सर्वाधिक बार अध्यक्ष जो जवाहरलाल नेहरू थे, यह जो है बेटा सर्वाधिक बार अध्यक्ष बने थे, सर्वाधिक बार अध्यक्ष, ये भी नोट कर लो, सर्वाधिक। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, सर्वाधिक बार अध्यक्ष। अगला प्रश्न बेटा, किसने कांग्रेस को सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यक जनता का प्रतिनिधि बताते हुए उसका मजाक उड़ाया था? आपको उस व्यक्ति का नाम बताना है जिसने कांग्रेस को सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यक जनता का प्रतिनिधि बताते हुए उसका मजाक उड़ाया था। Lord Ripon, Lord Dufferin, Lord Curzon या लॉर्ड वेलेजली। आपको नाम बताना है किसने, किसने निम्न में से किसने कांग्रेस को सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यक जनता का प्रतिनिधि बताते हुए उसका मजाक उड़ाया था? Lord Dufferin, Lord Ripon, Curzon और लॉर्ड वेलेजली। उत्तर जल्दी फटाफट, जल्दी से उत्तर दो, जल्दी से बताइए। चलिए कौन बेटा? लॉर्ड डफरिन। इसी के समय जो है, इसी के इस समय बेटा जो है कांग्रेस की जो है बेटा क्या हुई थी? स्थापना हुई थी। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने आपके कंप्यूटर की स्क्रीन पर। कांग्रेस गिरने के लिए लड़खड़ा रही है। ध्यान सुनिए, प्रश्न क्या है सुनिए। कांग्रेस गिरने के लिए लड़खड़ा रही है और भारत में रहते हुए मेरी एक विशेष महत्वाकांक्षा है कि इसके शांतिपूर्ण अवसान में भी इसकी सहायता करूं। यह घोषणा किसने की है? कर्जन ने, डफरिन ने, हैमिल्टन ने या इरविन ने? मैं एक बार फिर पढ़ दे रहा हूं और आप सुन भी लीजिए। कांग्रेस गिरने के लिए लड़खड़ा रही है और भारत में रहते हुए मेरी एक विशेष महत्वाकांक्षा है कि इसके शांतिपूर्ण अवसान में मैं भी इसकी सहायता करूं। यह घोषणा किसने की थी? कर्जन, डफरिन, हैमिल्टन या इरविन? अब मुझे आप इसका उत्तर दीजिए, किसने की थी यह घोषणा?
जल्दी उत्तर दो, किसने बात कही थी? चलिए बिल्कुल बेटा, किसने बेटा? लॉर्ड कांग्रेस की स्थापना हुई है, लॉर्ड डफरिन के समय कांग्रेस की स्थापना हुई है, लेकिन जो ये वाली बात थी यह बेटा लॉर्ड कर्जन ने कही है, आपको पता होगा, ये आप जानते हैं। आगे बढ़ते हैं और अपनी गाड़ी को हम तेजी से बहुत बढ़िया तरीके से, बहुत बढ़िया कवर पे ड्राइव खेल दिया पवन सर ने, बहुत बढ़िया। चलिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता निम्नलिखित में से किसने की थी? हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता निम्नलिखित में से किसने की थी? आपके ऑप्शंस हैं C R Das, J B Kripalani, S C Bose, J L Nehru. प्यारे बच्चों, प्यारे दोस्तों, उत्तर दो। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता निम्नलिखित में से किसने की थी? C R Das, J B Kripalani, S C Bose और जे एल नेहरू। बताइए भाई जल्दी से। हरिपुरा अधिवेशन बताया मैंने, मैंने कई बार कल इसके बारे में बताया है। पहले तो पता होना चाहिए हरिपुरा अधिवेशन कब हुआ था, ये बता दो मुझे, कई बार मैंने आपको बताया है, बताइए जल्दी से। ध्यान रखना बेटा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता, पहले तो हरिपुरा अधिवेशन की बात करें तो मेरे प्यारे बच्चे यह हुआ था 1938 में। कब हुआ था बेटा? 1938 में। और बेटा इसकी अध्यक्षता किसने की थी? एस सी बोस ने की थी। अगर आप लोग को पता हो तो कल या परसों मैंने बताया था कि दूसरी बार जो त्रिपुरी सम्मेलन हुआ था, जो त्रिपुरी अधिवेशन हुआ था, जो मध्य प्रदेश जबलपुर में पड़ता है, और त्रिपुरी अधिवेशन में दूसरी बार सुभाष चंद्र बोस जी ने, दूसरी बार सुभाष चंद्र बोस जी ने महात्मा गांधी द्वारा समर्थित, महात्मा गांधी द्वारा समर्थित पट्टाभी सीतारमैया जी को हरा कर जो है वह दूसरी बार भी बने थे, लेकिन उसके बाद नहीं बन पाए थे, वहां से त्यागपत्र दिया था, वो तो अलग बात है। लेकिन सुन लीजिए, 1938 में किसने बेटा? सुभाष चंद्र बोस जी ने किया था। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? अगला प्रश्न आपके सामने है कि आपके सामने दिया गया है कि भाई साहब ये दिया हुआ है, चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से सुमेलित नहीं है, जो पूछा है सुमेलित नहीं है, आप मुझे इसका उत्तर दीजिए, कौन सा सुमेलित नहीं है? दल्ली राजहरा, लौ अयस्क, राखा, नेल्लौर या अमरकंटक? उत्तर दीजिए जल्दी से बेटा, फटाफट उत्तर दो जल्दी से।
चलिए प्यारे साथियों, प्रश्न बहुत ध्यान सुनिए, आपके सामने उत्तर दिया गया है और बताना है, सॉरी चार पेयर दिए गए हैं, चार पेयर में से कौन सा पेयर सही नहीं है ये आपको बताना है। बताइए। चलिए कौन सा बेटा? सी, नल्लौर। ये बेटा जो है यह बेटा मैग्नीज के लिए नहीं है, यह बेटा अभ्रक के लिए है, अभ्रक। और बेटा नल्लौर कहाँ पड़ता है? ध्यान रखिए आंध्र प्रदेश। ये कहाँ पड़ता है बेटा? आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश। ठीक प्यारे बच्चों, नोट कर लीजिए कहाँ पड़ता है, आंध्र प्रदेश में। इतनी बातों को बच्चे आप नोट कर लीजिए। और अगला प्रश्न मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं और बहुत ही बढ़िया, फिर देखिए इस तरह के प्रश्न आपके सामने मैं कई बार लेके आया हूं। चलिए आज भी ये प्रश्न आपके सामने मैं पेश कर दिया। बताइए, सूची एक को सूची दो से मिलाइए, सूची एक को सूची दो से मिलाइए। प्यारे साथियों, सूची एक को सूची दो से मिलाइए जल्दी से। प्यारे साथियों, सूची एक को सूची दो से मिलाइए। बताइए, सूची एक को सूची दो से मिलाइए जल्दी से। चलिए, तांबा, खेतड़ी, गैस प्लांट, औरैया, कोरबा, पेट्रोलियम, कोचीन। चार दो तीन एक, चार दो तीन एक, बहुत बढ़िया, चार दो तीन एक, चार दो तीन एक। लो पहला ही आ गया, पहला ही आ गया बेटा आंसर। चलिए वीर तुम बढ़े चलो। चलिए लीजिए साहब, अरे ऐसे क्वेश्चन, इस तरह के क्वेश्चन से ये होता है कि आपको एक ही क्वेश्चन में चार चीजें आपको पता चल जाती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, प्रकृति में प्राप्त पदार्थों की सूची और तत्वों। मतलब ये प्रकृति में, प्रकृति हो, पहले में क्या प्रकृति में प्राप्त प्रकृति में प्राप्त पदार्थ और दूसरी में तत्वों से सुमेलित कीजिए। सूचियों को बताइए, मिलाइए, मिलाइए भाई, मिलाइए, सुमेलित कीजिए, मैच करिए जल्दी से, मैच करिए जल्दी से भैया।
जोरदार तरीके से बेटा सेशन को शेयर करो, जोरदार तरीके से सेशन को शेयर करो। चलिए, डायमंड, कार्बन, एक दो तीन इज द राइट आंसर. चलिए जल्दी से अब बेटा अगला प्रश्न आपके सामने, आज का अंतिम प्रश्न आ गया है और अंतिम प्रश्न है तो भैया अंतिम प्रश्न में तो जोरदार तरीके से वीडियो को शेयर करना मांगता बाबा, शेयर करने का फटाफट जल्दी से। भारत के किस राज्य को सिलिकॉन स्टेट के नाम से जाना जाता है? सिलिकॉन स्टेट के नाम से भारत के किस राज्य को जाना जाता है बताइए? गोवा, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक या केरल? बताओ बताओ, भारत के किस राज्य को सिलिकॉन स्टेट के नाम से जाना जाता है? तो ध्यान रखना बेटा, भारत के किस राज्य को बेटा? कर्नाटक को। क्यों? क्योंकि कर्नाटक के बंगलुरु, बंगलुरु जो, कर्नाटक जो बंगलुरु, बैंगलोर जो आप स्थान जानते हो आप, वहां पे सिलिकॉन से बने हुए पदार्थों का उत्पादन अधिक मात्रा में होता है, कंप्यूटर के चिप्स बनाने में किया जाता है। तो आप जानते हैं ये कि सिलिकॉन स्टेट हम किसे कहते हैं बेटा? कर्नाटक को कहते हैं। बहुत ही बढ़िया सेशन, आप लोगों ने बहुत साथ दिया, बहुत प्यार दिखाया, इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। और जो लोग नोट कर रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छी बात है। जो लोग वीडियो चुपचाप खाली देख लेते हैं और नोट नहीं करते हैं, फिर कह रहा हूं बेटा, हर दिन कहता हूं और कहता भी रहूंगा कि आप सभी लोग बहुत अच्छे तरीके से नोट्स बनाइए। ये क्लास आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होने वाली है। तो ठीक है, आज की इस क्लास को हम यहीं पर विश्राम देते हैं। आप हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, प्रसन्न रहिए। Thank you.